तूपड़े हूँ चकर में कोई नहीं है रोहित कोली के टकर में फाइनल में पहुंचते ही लगाई हिंद के शेरों ने दहाड काप उठे अफ्रीकी गेंदबास चल दिया रोहित ने सबसे बड़ा ब्रह्मास्तर फाइनल से पहले रोहित ने मिला दिया धोनी को फोन मिल गए जीत के सारे मंत्र चोकर्स को सबक सिखाने की ठानी याद दिलाएंगे कोली फाइनल में गेंद बासों कुनानी भारत की जीत से सदमे में आई बाबा रिजवान क्रकेट जगत में मच गया कोहराम सचिन संग मिलकर तैयार हो गया फाइनल का फार्मूला एक खिलाडी को लेकर टेंशन में दिखे रोहित द्रवेड जियां जो सुना अपने वो बिलकुल सच है क्योंकि रोहित कोली ने वो कर दिखाया जिसका गुडगान पूरी दुनिया में हुरा है आखों में आसुदे कोली का रोहित ने ऐसा बदला लिया जिसने हर किसी को उनका मुरीद बना दिया क्या सचीन तो क्या धोनी हर कोई दिखज खिरारी रोहित की कप्तानी की दिल खोल कर तारीफ कर रहा है विदेशी धर्ती पर जो खूटा रोहित ने गाड़ा है उसने सब को हैरान करके रख दिया है इतना ही नहीं रोहित ने वो मुकाम भी हासल कर लिया जहां तक पहुँचने में खिरारीओ को सालो साल लग जाती है बाबर आजम की तो पैरो तले रोहित ने जमीन खिसका दी है एक जटके में उनके रेकॉर्ड को चक्ना चूर कर दिया जिसके बारे में आगे बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको बता दे रोहित सिरा चोकर्स को सबक सिखाने की पूरी तयारी में लगी है रोहित लगातार धोनी से लेकर दिगज खिलाडियों संग मिलकर रननीती बनाने में लगे हुए जिसने कोली द्रविड को भी हैरान कर दिया है कोली ने सोचा भी नहीं होगा कि रोहित भाई का ऐसा फर्ज रिभाएंगे कि उनका सीना भी गर्ब से चोड़ा हो जाएगा आपको बताते टीम इंडिया आप T20 वालकप के फाइनल में पहुँच चुकी है जिसके लिए सभी खिलाडी उन्हें कमर कसली है दावा किया जा रहा है कि फाइनल मैच को लेकर रोहित एक अलग रणीती के साथ मैदान में कदम रखेंगे जिसके लिए रोहित द्रविट धोनी और सचिन संग प्लानिंग बनाने में लगे हुए मीडिया रिपोर्ट्स में तो ये भी का जा रहा है कि भारत के चैर खिलाडे चोकर्स के अर्मानों को चक्राचूर कर इतिहास लग देंगे जिसमें सबसे पहला नाम टीम इडिया के कप्तान रोहित का है जिनका बला इस पूरे वाल्ड कप में जम कर बोला वो टॉर्नमेंट में तीसरे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज है उन्होंने साथ बैचों में 248 रन ठोके है वहीं आस्ट्रेलिया के खिलाब 92 तो इंग्लैंड के खिलाब रोहित ने 57 रन ठोकते है फाइनल में वो साथ अफरीका के खिलाब अपनी बल्लेबाजी से तहल का मचा सकते है दूसरा नाम उनके जिगरी सुरिकुमार गैदव का है जिन्होंने इस पूरे टॉर्नमेंट में भारत के लिए कुछ एहम पारिये खिली उन्होंने इस वाल्ड कप पे साथ बैचों में 196 रन ठोके वो अफरीका के खिलाब बड़ी पारी खिल सकते है तीसरा नाम ऑल्राउंडर अक्षर पटेल का है जो इस वक्त बल्ले और गेन दोनों से चाय हुए है उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ तीन विकेट लेकर तहल का मचा दिया था साथ ही जब वो अंत्बे बल्ले बाजी करने आय थी तो उन्होंने एक छखका भी लगाए था उनको अपने इस ओल्राउंडर परफॉर्मेंस के लिए प्लेयर आफ दा मैच के अवार्ड से भी नवाजा गया अक्षर साथ अफरीका के खिलाफ काल बन सकते हैं चौता नाम देश के आयन बांशान कुल्दीब यादव का है जिने वेस्टनीस लीग में प्लेंग 11 में शामिल किया गया था जब से अब तक खेले गए सर्फ चार मैचों में कुल्दीब ने दस विकेट लिए है वही सेमी फाइनल में उन्होंने तीन विकेट इंग लैंड की खिलाफ लिए थे यादव अफरीका के लिए बड़ा खत्रा बन सकते हैं हाला कि फाइनल में सबके निगाएं कोली पर ज़रूर लगी रहेंगे क्योंकि विराट का बल्ला भले इस टोर्नमेंट में ना चला हो लेकिन वो फाइनल में अपना दम ज़रूर दिखाएंगे इस बात की उमीद रोईत को भी है उन्होंने मैच जीतने के बाद ये कहा भी था कि विराट कोली ने अपने बेस्ट फाइनल के लिए बचा कर रखा है बेशक रोईतने मुस्कुराते हुए इस बात को मैच के बात कहा हूँ लेगिन उनकी इस बात के पीछे एक यकीन भी आखों में था जो साथ दिख रहा था अब टीम इंडिया वेस्ट इनलीस के बारबाडो स्टेडियम में टियास रचने उतरेगी और जो दस साल का सुखा है उसे खत्ब करेगी बेरे रिपोर्ट भारत पॉसिटेव